विज्ञान भैरब तंत्र की इस सीरीज में आपका स्वागत है। इस वीडियो सीरीज में हम शिव और पारवती के बीच के समवात की बात करेंगे। जिसमें ग्यान, मुक्ती या मोक्ष पाने की 112 विदियो का वर्णन है जो भगवान शिव द्वारा पारवती को बताए गए। तो सबसे पहले तंत्र को समझते हैं। तंत्र के मामले में लोगोंने कुछ गलत धारनाई बना रखी हैं। जञातर लोग तंत्र को समभोग से जोड़कर देखते हैं। हालाके तंत्र का मतलब होता है तरीका, विद्धी। तंत्र की इन विदियों में जञातर जो चर्चा हुई है वो ग्यान मार्ग, भक्ति मार्ग और कर्म का मार्ग है। विज्ञान भैरफ तंत्र की सभी विदियों में परम ग्यान को पाने के मार्ग हैं और उन विदियों के बीच आपको बहुत कुछ ऐसा प्राप्थ हो जाता है जिससे सादक भटक जाता है जैसे तांत्री विद्याई वशीकरन जादू टोना इत्यादी परंतु विज्ञान तंत्र का यह उपयोग नहीं बल्कि इसका उद्यश तो परम ग्यान पाने का है तो चलिए आज विज्ञान भैरफ तंत्र की 112 ध्यान विदियों में कुछ विदियों के बारे में जानेंगे बाकी विदियां आपको मेरे आने वाले वीडियों में मिल जाएंगी तो पहला मा प्राण स्वास कहा गया है मतलब जब प्राण या रेचक शब्द आए तो उसका मतलब होता है स्वास को छोड़ना और ठीक वैसे ही स्वास को अंदर लेने को हम स्वास का लेना कहते हैं जिसे पूरक भी कहा जाता है और विज्ञान भैरफ तंत्र में इसे अपान स्वास य समय फिर हम कुछ देर रुखते हैं तो स्वास को भीतर लेने के बाद रुखना और स्वास को छोड़ने के बाद जो रुखना होता है यानि आती जाती सासों के बीच में जो गैप है जो एक अंतराल है एक ठेराव है उसे कुम्भग भी कहा जाता है तो विज्ञान भैरफ तंतर में पांच धारणाएं स्वास पर है भैरफ यानि शिव कहते हैं उर्जा के बनने और बिखरने के सौबाफ से ही बाहर आता हुआ स्वास और अंदर जाता हुआ जीव स्वास निरंतर चलता रहता है इन दोनों ही स्वास की उत्पत्ती बिंदु पर भैरफ की शक्ती क भावना करने पर उसका भैरफ स्वरूप प्रकट होता है दूसरी धारणा अंदर आती हुई स्वास अंदर आने के बाद और बाहर जाती हुई स्वास बाहर जाने के बाद एक्षण के लिए विलीन हो जाती है उस मध्यस्तिति का विकास करने पर चेतना का भैरफ दारना स्वास रूपी प्रांड शक्ति और जीव शक्ति ना बाहर जाए ना अंदर आए उस मध्यस्तिति को विक्सित करने पर सादक अपने भैरफ स्वरूप को पैचान लेता है। चोथी धारना बाहरी कुम्बक और अंतर कुम्बक की मध्यस्तिति के विकास करने पर प्राण और अपान शान्थ होने पर चंचलता शान्थ होकर चेतना का शान्थ स्वरूप प्रकाशित होता है। तो पहली ये चारो धार्णाए स्वास पर हैं एक जैसी ही प्रतीत होती है भगवान शिव इन धार्णाओं के बारे में बताते हैं कि उर्जा के सोभाब की वज़े से ये सांस चलती रहती है स्वांस कहां से शुरू होती है उस पर विचार करने से परमूर्जा के वारे में खयाल आता है यनि अपनी स्वांसों पर ध्यान दें कि वैं कैसे चल रही है आज की हमारी इस विजी लाइफ में हम इस पर इतना भी ध्यान नहीं देते कि हमारी सांस चल रही है या नहीं चल रही है यहां यह कहने का अर्थ है कि थोड़े समय के लिए बैठ जाओ और अपनी ही सांसों को देखो कि यह कहां से चल रही है कहां से आ रही है आती जाती सांसों के बीच में हम कितनी देर रुकते हैं दोनों के बीच में कितना अंतराल है इसे प्राकर्टिक रूप से देखें फिर धीरे-धीरे स्वांस को छोड़ने के बाद लंबे समय तक रुकें और उस रुकने पर गौर करें एसे ही स्वांस को अंदर लेने के बाद लंबे समय तक रुकें और उस समय पर गौर करें वहाँ ध्यान दें स्वांस को रोकते समय आपके भीतर क्या-क्या होता है उसे देखते रहें इस पर ध्यान देने से आपका मन शान्थ हो जाएगा और हम जिन भौतिक बातों के लिए दोड़ते रहते हैं वह सभी भौतिक चिंताएं कम हो जाएंगी जैसे ही हम शान्थ होकर बैठेंगे हमारी बहुत सारी परेशानिया कम होने लगेंगी और धीरे धीरे पर हम उर्जा या भैरफ सरूप क्या है उस बारे में हम जानने लगेंगे देखिए स्वांस की इस परिक्रिया से आपके अंदर जो घटना घटने वाली है वह कोई एक दिन में नहीं घटेगी आपको ये वीडियो देखकर लग सकता है कि आप दो-चार दिन बैठेंगे और स्वांस का ये परियोग करेंगे तो शायद कुछ हो जाएगा पर ये इतना आसा नहीं है स्वांस के बीच की स्थिती को पकड़ने में देख लगती है और जब आपका मन और आपके विचार शान्त हो जाएं तब ही समझना कि आपने बीच की स्थिती पकड़ ली है आपके मन में विचार चल रहे है या आपके मन में ऐसा भी विचार आता है कि हाँ अब मैंने बीच की स्थिती पकड़ ली है और मैं निर्विचार या शुन्ने की अवस्ता में हूँ तो इसका सही अर्थ ये है कि आप अभी बीच की स्तिती में नहीं है ये मन के ही द्वारा दिया जाने वाला एक धोका है अब स्वांस की पांचवी धारना प्रान और अपान वायू के आने जाने के सभी द्वार बंद करके उसकी गती रोकने पर शरीर में चीटी चलने जैसा प्रान के उपर उठने का अनुभव होता है उससे चित्व परम आनन से भढ़ जाता है अर्थार्थ जब आप अपने मूँ और नाक को बंद करके स्वांस रोकने का प्रयास करते हैं और इसे थोड़ा लंबे समय तक करते हैं शुरुवात में आपसे आसानी से नहीं होगा परंतु धीरे धीरे जब आप स्वांस को अपने भीतर रोक के रखेंगे तो स्वांस के उर्जा के उस फोर्स से आपके शरीर में चीटी चलने जैसा अनुभव होगा उस अनुभव को देखते रहने से और उसको विक्सित करने से आपको आनंद मिलेगा ध्यान देना इन सबी धार्णाओं में याद रखना है कि हमें केवल धार्णा करनी है यानि इन सब को बिना तरक लगाए गहरे में मान लेना है फिर इसमें परमात्मा से जो भी अनुभव मिलना होगा वह मिलेगा और अगर कोई अनुभव नहीं मिलता तो हम अपनी तरफ से जल्दवाजी नहीं कर सकते परमात्म रूपी अनुभव ये हमारे हाथ में नहीं होता जब उसकी किरपा होगी तब ये हो जाएगा आपको केवल किरिया करनी है ये विदी करनी है और पूरी तरह से परमात्मा पर समर्पित करके करना है बाके सब कुछ उसी पर छोड़ देना है और दूसरी बात ये सब करके हम केवल शान्त होंगे और उस परम उर्जा को जान पाएंगे इससे कोई भौतिक लाव या सिद्यों की आशा मत करना और इन विदियो को आप दिन में कभी भी कर सकते है आपको जब भी समय मिले इसका प्रयास करते रहे तो विज्यान भैरप का ये पहला भाग था जिसमें स्वास के उपर पांच धाड़नाई थी याद रखना इन पांचों धाड़नाओं को आपको भीतर से मान लेना है और फिर इसे परयोग करते हुए इस मान लेने को आपको स्वेहम से जानना है तो विज्यान भैरप तंत्र का अगला भाग देखने के लिए हमारी चैनल के साथ जुड़े रहें और अगर चैनल पर पहली वार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं जिससे आप आध्यात्म से और घहरा जुड़ सकें तथा इसमें घहरा उतर सकें नित्य जीवन हो नित्य जीवन क्या है और क्यों कहते हैं शिव कि प्रेम किये जाने के इक्षण में ध्यान किये जाने के इक्षण में नहीं कह रहे हैं शिव प्रेम किये जाने के इक्षण में कह रहे हैं प्रेम के बार में क्यों बात करता है शीव को तो हम महायोगी, आदियोगी, तरबयोगी, समसानवासी, किस्त्वकार के सज्ञ्या अपाधियों से निवोसित करते हैं, तो शीव प्रेम के बारे में क्यों बाद कर रहे हैं? बेकिन आप देखलें होंगे के, शीव अर्दंपरवथी के साथ रहते हैं, शीव परवति विराजमान जब होते हैं, युका तो प्रेम है, यू छलगता है, अर्दनारिश्वान जो फोटो है शीव परवथी का, और किसी देवता ằngुज और नहीं है, अन्य d жд cana है अर्दनार जब आप प्रेम करते हैं, जब आपके साथ प्रेम में आविध्य होते हैं, हालिंगन में, चुम्बन में या संभोग में, तो उसमें ऐसे प्रमिश करो, ऐसे उत्रो, ऐसे करो, जैसे कि वह नित्य जीवन हो, प्रेम, Love, Bible कहता है, Love is God, प्रेम, मृत्यू, ध्यान, ये एक युजए एक श्रियंसे से, ध्यान में आप डूपते हैं, अब जामें खोते हैं, मृत्यू में तब इतने घहरायने, डूपते हैं, कि पूरा ही खो देते हैं, और प्रेम में, आजमें ऐसा डूपता है, कि ये लोग कहते ह love is blind, इतना प्रफ्लित, अंधित खो जाता है प्रेम में कि हर दम, इसके सामने, अपने प्रेमिका की चबी, या कोई लड़की है तो, जिस लड़के से प्यार करती है, उसका चबी, हर दम ते माहिने चलते हैं, किस पकाशे जूद सके, उसके जूद सके, जिसने प्रेम ही न किसे प्रेम करने से पहले किसी से प्रेम करना हो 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 कि अपने आप से प्रेम नहीं करते हैं तो आपके अदर प्रेम ही नहीं है तो आप प्रेम किसी को दोगे कैसे फिर वोला प्रेम हो जाएगा वसन रस्तिसकत प जोड यह कितना बन जाएगा, घर कैसे बसाएगे, लाज वीडियो में इसके लागए, जोड तो हिसाब किताब, मैथमेटिक्स का, क्या जोसके कहते हैं, मैथमेटिकल लग, ने, मैथमेटिकल लग नहीं होता है, इमोशन से जुड़ा हुआ है, या महबबत, तो शिल कहते हैं कि, आफ अपने प्रेमी के साथ में, या प्रेमी के साथ में, प्रेम में ऐसे प्रवेश करो, कि जैसे वह नित्य जीवन हो, यह नित्य जीवन क्या है, पहले इसको समझ ले तो पूरी सेंटेंस समझ आ जाएगा, नित्य जीवन, जीवन क्या है, हमरा जीवन क जो भीत चुका है, जो हो रहा है, जो आने बाला है, इसको हम जीवन कहते हैं, मतल जन्म और बित्यू का ये जीकाल-खंड है, इसमें जब हम गती कर रहे हैं जीवन, समय, एक अवधि है, एक वंद्ध है, एक बंदा पएदा हुआ निर्स सो पचास में, मरे गा 2 हजार पंदर में यह उसका अतीत हो गया, अभी चल रहा है, अभी जो जा चुका है, जो आ रहा है, जो जा चुका है, वो अभी नहीं है, जो आने वाला है, वो अभी नहीं है, अभी है क्या, अभी जो है, वो है नित्य जीवन, शास्वत यही है, वर्तमान ही नित्य जीवन है, वर्तमान को समय की बरिभाशा में प्रयोग करना या समय की हिसाब से तोरना गलत है समय तो अतीत हो सकता है या भविश्च हो सकता है वर्तमान समय का हिस्सा नहीं है क्योंकि हर पल हर पल समय चुप रहा है ये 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 तो ये जो हर पल समय चला जा रहा है तो जो आप जिन्दा हो, जो जीवन आपका आपी चल रहा है, जिसमें अभी आप हो, यही सास्वत है, यही नित्य जीवन है, जैसे मृत्यू, मृत्यू का गटित होगी? आपकी मृत्यू अतित में गटित हो सकती है क्या? नहीं हो सकती है, आपकी मृत्यू भविष्या में ग केवल वर्तमार में अभी हो सकता है, जैसे प्रेम ना तो अतित में हो सकता है, ना घृष्ष्व में हो सकता है, ध्यान ना अतित में ना घृष्ष्वत में, ये सभी अभी की चीज़े हैं, अभी हो सकता है, इससे कहते हैं कि नित्य जीवन, ये सास्वत समय, जो गती है समय की ये गती horizontal होती है जैसे आपका अतीत आप मानिए कि x y axis है y axis negative ये आपका past और y axis positive ये आपका भगिश है ये center बीच का जो है x और y axis का जो point है जहां जुड़ता है ये खिशकता जा रहा है ये आपका वरतमान है और ये वरतमान नित्य जीवन है जो रीत तो रहा है लेकिन रीत नहीं भी रहा है जो रीत रहा है लेकिन नहीं रीत रहा है तो इसे क्या कहेंगे आपक? क्या कहेंगे कि ये समय है जो है भी और नहीं भी है बाइबल में जो जिससे कहा गया किसने पूछा कि स्वर्ग में क्या होगा वो कहते हैं कि स्वर्ग में समय नहीं होगा क्योंकि समय में जब हम रहते हैं जो भी समय के दाइरे में आएगा उसका बिनाश होगा जो की काल के दाइरे में आएगा उसका बिनाश होगा जैसे काली है काली समय से परे हैं वो हर्दम हैं आदिशक्ती हैं और अभी भी हैं और हर्दम रहेंगी सदा सरदा रहेंगी इसलिए कालातीत हैं काली है इसलिए महाकाल के उपर में खड़ी हुई है काली जो महाकाल के उपर में अपना पैर लगकर खड़ी हुई है काली ये बता रही हैं कि वो काला तीत है वो समय के बंदर में नहीं आते हैं तो स्वर्ग में जिसस कहते हैं कि वहां समय नहीं है तो जब आप प्रेम की खिशन में होते हैं आलिम्दर बद्ध होते हैं वो प्रेमें पूरे डुबे होते हैं तो उस समय आपको समय का ग्यान नहीं रहता है, समय को आप भूल जाते हैं, मन जो हैं सुन्य हो जाता है, आप भविष्ट्र के बारे पर नहीं सोचते हैं, नहीं अतित के बारे पर सोचते हैं, तो आप कहां रहते हैं, अभी, और अभी सास्वत है, खर्दम है, क्योंकि अभी फिर अभी फिर अभी इसको कहते है नित्य जीवन शिव कहते है नित्य जीवन तो प्रेम में ऐसे उत्रों कि जैसे आप इस नित्य जीवन में हैं शिविय कह रहें, जैसे कि शरीर की जो बोध है, वो खत्म हो जाए, आपकी जो दृष्टी है, उस दृष्टी में केबल प्रेम ही प्रेम हो, इतने गहरे उतर जाओ, इतने गहरे उतर जाओ कि तुम ही प्रेम बन जाओ, जैसे गोपियां कृष्ण भूपी बन जाते थे उस पकार से जब आप अपने प्रेमी के साथ हो तो उसमें प्रेम में इतना डुबा दो की वर्तवान में ही जियो और ये सक्ष है आप जो गहरे प्रेम के क्षण में आप अत्रित के बार में नहीं सोचते रहते हैं नहीं भव गवादी और भविश्च लार्था है तो वर्तवान में रहने की कला जो है पूस्टेंज अब इनकिताब देखेंगे ने घेट्व डैस्टेंज वेलिटी जो कि आपके अबेज़ान में कोगो में अलग अलग जगों में फ्जिकल बुक इसाब से एबुक के इसाब से अब उसको देखें, जाने, और ये सिखें एकलाब, कि वर्तवा में किसे जिया जाए, जो लोग अतीत में जीते हैं या भाविष्ट में जीते हैं, उनका मन, हर्दम, उल्जन से भरावा होता है, स्ट्रेस्पूल होता है, या गिल्ड से भराव होता है, गलत कुछ काम किये थे अत इसलिए होता है, वो इसलिए होता है, क्योंकि हम अतीत या भाविष्ट में जीने कोशश करते हैं, समय के साथ जीने कोशश करते हैं, वर्तवार, जो के सास्वत, जो के निथ्य जीवन है, इसमें एक गुर्जा है, प्राण है, उसमें जीना भूल चुके हैं, इसलिए हम अ कुकि प्रेन ध्यान रुट्यूUSE से आछ ये सब अ थेसके को तुछ को प्रचय और पोसमें को अवताओं में जीवन पर हो सकता है और श्क्षाट में फोसक्ता स्था जाओ तरहां दुख जाएं थम जाएं ठहर जाएं वर्तवान में ना कि घिषते रहे और पिटते रहे लेगे जेए को पेंडुला ओ अटिरम वह जा टरफ भविस्टतर टरफ वह जातीक जरफ बीट में रुख जाएं इसको कहते हैं बुद्ध मज्जीमार कबिडल पात बीट में शान्त होकर तभी आपके आत्मदस्तन होगे पुझ हम आत्मदस्तन होगे अपने साथ मिलें तब आप आनंत के सहभर में श्थित होंगे एक सो नव चक्र है हमारे शरीर में उन में से मुख्य है बारा और उन में से भी मुख्य है नव और उन में से भी मुख्य साथ चक्र है चक्र वाने जहां नस नाडियां सब एक होती है वाहां पीछ में तो हमारे शरीर में कई चक्र है एक मुलादार चक्र जहां रीड की हड़ी शुरूत गुद प्रदेश है गुद प्रदेश के पास है वो मुलाधार उससे उपर है जननेंद्रे के पीछे वो स्वादिष्टान चक्र और तीसरा है नाभी पे हैं नाभी में जो है वो मनिपूर चक्र कहते हैं फिर हृदय में हैं एक चक्र अनाहत चक्र फिर गले में हैं इस चक्र को कहते हैं विशुद्धी चक्र और दोनों बहों के बीच में अग्या चक्र इसब डख्लस ग्लाइंज करते हैं एंडोख्रैन सिस्टम में इन सबका वरडन हैं अंगरेजी जो सिस्टम है मेडिसन का उसमें उन्होंने भी इन चीजों को माना इंडोक्राइन सिस्टम हमारे पूरवज नीतनी हुजारों साल पहले इस बार कुछ जनते थे अच्छा फिर जो पीचुटरी ग्लैंट स्पीनियल ग्लैंट करते हैं आग्या चक्र फिर सहस्रार हाइपोधालमस करते हैं जब चक्र पर ध्यान देते हो पहले तो कुछ नहीं अनुभव होता है सिरफ ब्लैंकनेस आते हैं खालीपन फिर थोड़ा समय के बाल वहां स्पंदन होने लगता है तरंग का अनुभव होता है फिर तरंगों के अनुभव के पस्चाथ प्रकाश अनुभव में आता है तो तीन स्टेजस हैं एकी साथ नहीं होगा पहले तो कुछ नहीं खालीपन फिर यदि आप लोग ध्यान कर रहे हो साहच समाधी कर रहे हो बहुत दिन से ध्यान कर रहे हो आपको मैसुस होता होगा जब ध्यान में बढ़ते कुछ वाइब्रेशन्स, तरंगों का अनुभवा आता है, कितने लोगों तरंगों का अनुभवा होता है, हाथ उठाइए, फिर तरंग बदल करके फिर जोती रूप होता है घर में कोई सो रहे हो, तो उनके सिर के उपर बारा अंगुल के बीच में ऐसे हाथ करो, उनका नाम लो या सिर्फ हाथ करो तो वो जग जाएगा, उनको छूने की ज़रूरत नहीं है, हमारा सूक्ष्म शरीर बारा अंगुल पर कथम होता है, मन इतना बड़ा है इसको बाइक जानिकोंने केरेलियन फोटोग्रफी बाइकरा लेकि तुम्हारे आभा मंडल का चितर भी निकालते हैं अबे और तुम ध्यान करते हो सुधर्शन क्रिया करने के बाद आभा मंडल का चितर लो और पहले लो बहुत बड़ा फरक होता है हमारा सुक्ष्म शरीर स्टूल शरीर से बढ़ा है जब सुक्ष्म शरीर सिकूडता है तब हमको अच्छा नहीं लगता जब भी आपको अच्छा लगा खुशी महसूस हुई उसके साथ क्या अनुबव हुआ ऐसा लगा कुछ फैलता हुआ अनुबव में आया जब दुख होता तो क्या अनुबव करते है जैसे कुछ सिकूड गया हो जैसे कोई चीज सिकूडता हुआ अनुबव करते है यह जो चीज़े जो सिकूडता है और फैलता है यही हमारा मन है यही हमारी चेतना है तो ना समझ लो आत्महत्या करते हैं पता क्या हो रहा उनके साथ उनका मन सिकुड गया अब शरीर रहने के लिए अच्छा नहीं लगा अरे बैब कुछ नहीं थोड़ा सा फूंक मारो प्राणायम करो बस्त्रिका करो देखो तुमारे सुक्ष्म शरीर वापस यधास्तिती हो जाएगा इस विज्ञान को नहीं जानते हुए हम कितनी लोग आत्महत्या कर रहे हैं मरलो आपकी जैकेट बहुत टाइट हो तो आप उससे निकलना चाहते हो कि नहीं आपका स्वेटर हो शर्ट हो या कोई भी जैकेट बहुत टाइट हो तो आप क्या अरे इससे निकलो मुक्ती चाहिए ऐसा ही मन सिकुरता है तो लगता है शरीर से हड़ जाओ इसी लिए आत्मात्या करते हैं जैसे ये लोग प्राणयम करेंगे ध्यान करेंगे क्रिया करेंगे क्या होता है? सुक्ष मुशरीर फिर मजबूत होने लगता है अपना नॉर्मल स्टेट पर आ जाता है फिर वो यात्मात्या नहीं करता तो शरीर में एक द्वादशांत गोलते हैं बारा अंगुल के ऊपर इदर एक चक्र है सिर के ऊपर भी एक चक्र है वहाँ आपका सुक्ष मुशरीर का अन्ध होता है मगर आप साधना के दरिये इसको बढ़ा होगे तो आपका सुक्ष मुशरीर कारण शरीर बहुत बड़ा हो रहा है वही ईश्वर साक्षातकार है जब स्थूल शरीर से सुक्ष मुशरीर सुक्ष मुशरीर से अपना कारण शरीर जिसका व्यापती सब जगे है कैसा जैसे टेलिविशन का जो तरंग है वो तरंग सिरफ आपके घर में कमरे में है कि सब जगे है वो तरंग सब जगे व्यापत है ऐसे हमारे बीतर जो चेतना है वो स्थूल रूप में शरीर बना सुक्ष मुशरीर रूप में मन बना और कारण रूप से तरंग के रूप में सब जगे व्याब्त हुआ है इसलिए इस देश में मंत्र को बहुत महत्वदिया एक उंकार सत्नाम करता पुरग एक उंकार ही सत्नाम सच्छा नाम है वही अस्तित्व में ती इस आवाज को तुम सुन सकते हो एक उंकार दुनिया के कणकण में उंकार है दुनिया ही नहीं पुरे विश्व ब्रह्मांड के कणकण में उंकार है अब शंकर कहते हैं प्रणवादी समुचार्या किस उंकार का उचारन करो वो करते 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 भी तुम्हारा मन उसमें लई हो जाए तो तुम भायरव को प्राप्त करोगे भायरव अवस्ता खाली हो जाओगे तो ओंकार का ध्वनी ओंकार करने से पहले और बाद में भी तुम उस चैतन्य सत्ता में विलीन होते हो या जागरत होते हो अनहदे पात्र करने अभगन शब्दे सरिद्रते शब्द ब्रह्मन निष्णाता परम ब्रह्मादिकचती अनहद नाद को सुन लो अपने बीतर या अभगन शब्द जैसे एर कंडिशन के आवाज आ रहा एक साथ यह एक जरना पानी की जरने का आवाज सुनते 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 जब लोग आत्महत्या करने जाते हैं जब पानी में कुदने के लिए लोग जाते हैं कम लोग मरते हैं उसमें पता हैं वहाँ पानी के किनारे जाके बैठते ही या देखते ही कुछ मन में होने लगता है, कुछ मन शान्त हो जाता है वैसे तलाब में नदियों में खूद के मरने वालों की संक्या बहुत कम है फंके में लटकर के मरने वाले जाता है जलकी स्रोत के पास बैटके उसकी धारा की जो खलखल को सुनते रहो वो खल-खल की आवाज में, नीरव में, तुम अपने आपको खो देते हो, उस स्तिती में तुम भैरव के करीब हो जाते हो, फिर शिव कहते हैं, शब्द को सुनते, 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 फिर शब्द के परे चले जाना, कि शब्द भी कुछ समय के बाद भोज लगता है, भारी ल लगता है ना, बहुत जादा लौट स्पीकर है, बहुत जादा कोई भजन करते रहे, या कोई भी काना चलता रहे, लगता कभ इससे मुक्ती हो, जितने हम समवेधन शील होते हैं, उतने हमको सुक्ष्म शब्द पसंद आने लगते हैं, जो कम समवेधन शील है, हार्ड रॉ रॉक बैंड, उससे क्या होता है, हमारा शरीर के अलग-अलग चक्रों पर भी नाद का असर होता है, बेसर्द स्पाइन, पहला चक्र पर रॉक बैंड का असर होता है, इसलिए उनको अच्छा लगता है, फिर वहां से उपर जाएंगे ना भी, ना भी में तंतुवाद्य का असर करता है, आप सितार बजाए, भीना बजाए, या कोई मेटालिक स्क्राइच होता है, कहां आपको अनुबह होता है, कोई लोहे का कुरसी या कुछ खीचे, तो आपको उसका असर कहां पढ़ता हो, पेट में पढ़ता है, ना भी से घरदई तक तंतुवाद्य का है, तं सितार सितार सब इदर, फिर खृदय से लेके गले तक का असर बासुरी की है, फ्लूट इंस्टुमेंट्स का है, फिर वहां से चलोगे, भुरूमध्य में गंटी और शंक, हमारे मंदिरों में भी ऐसे ही सब रखा जाता था, सबसे बाहर बड़े-बड़े नगारी, नबत् से सब रखते ते, उधर से नीचे जाते जाते घर्ब ग्रह में सिरफ गंटी होते हैं, चोटी सी शंक होते हैं, गंटी होते हैं, अब बच्चों को सुलाना हो तो रॉक म्यूजिक लगाओ, कोई बच्चा नहीं सो पाएगा दूनिया भर के, उनके लिए क्या जिंगल बल, चुटी सी गंटी, चुटी सी आवाजों, तरंगों, जलतरंग, पियानों इस तरह के, इन चीजों से बच्चे सो जाते हैं, शांत हो जाते हैं, बच्चा बोलने से पहले गाता है, पहले गाले ही आप बोले, गाते हैं, हर व्यक्ती जीवन में गाते हैं, चाए शवर के नी संगीत भी एक माध्यम है यहाँ शिव करे संगीत के माध्यम से भी तुम मुझ जैतन्य सत्ता में आ सकते हो कोई 112 विधियां है सारे जगत में ध्यान की और प्रतेग विधी अधुत है और 112 विधियों से आदमी परमात्मा तक पहुँच सकता है उसमें एक दूसरे से बिलकुल विपरीत विधियां भी है इसलिए एक विधी को मानने वाला दूसरी विधी को बिलकुल गलत कहता है लेकिन वे 112 विधियां सभी व्यक्ति को ध्यान और सांती और आनंद और सत्य तक ले जाने का मार्ग बन जाती इस ध्यान केंद पर पूरी 112 विधियों का प्रियोग करने का ख्याल है और तब पहली बार पृतिवी पर उस तरह का प्रियोग होगा जिसने आज तक पृतिवी पर सारे ध्यान की प्रिक्रियों को एक साथ एक जगे है हम एक भी व्यक्ति को वहाँ खोना न चाहेंगे वो किसी भी मार्क से जा सके उस मार्क पर ही उसे सुझाव दिये जा सके अब अजीब अजीब विधिया हैं जिनका आपने कभी सुना भी नहीं होगा नाम एक दो विधी मैं आप से कहना चाहूँ टिबबत में एक बहुत छोटी सी विधी है बैलिंसिंग संतुलन उस विधी का नाम है कभी घर में खड़े हो जाएं सुबह इसनान करके दोनों पैर पहला ले और ख्याल करें कि आपके बाएं पैर पर जादा जोर पढ़ रहा है कि दाएं पैर पर जादा जोर पढ़ रहा है अगर बाएं पर पढ़ रहा है तो फिर आहस्ते से जोर को दाएं पर ले जाएं दो छंग दाएं पर जोर को रखें फिर बाएं पर ले जाएं एक पंधरा दिन सिर्फ सरीर का भार बाएं पर है कि दाएं पर इसको बदलते रहें और फिर ये तिब्वती प्रियोग कहता है कि फिर इस बात का प्रियोग करें कि दोनों पर भार न रह जाए आप दोनों पैर के बीच में रह जाएं और एक तीन सब्ताह का प्रियोग और जब आप बिलकुल बीच में होंगे भार ना बायें पर होगा ना दायें पर जब आप बिल्कुल बीच महोंगे तब आप ध्यान में प्रिवेस्ट कर जाएंगे ठीक उसी चण में आप ध्यान में चले जाएंगे उपर से देखने पर लगेगा कि इतनी सी आसान बात करेंगे तो आसान भी मालूम पड़ेगी और कठिन भी मालूम पड़ेगी बहुत सरल मालूम पड़ती है दो पंतियों में कहीं जा सकती है लेकिन लाखों लोगों ने इस छोटे से प्रियोग के द्वारा परम आनंद को उपलब्द किया है जैसे ही आप बैलन्स होते हैं न बाएं पर रह जाते हैं न दाएं पर रह जाते हैं जैसे ही दोनों के बीच में रह जाते हैं वैसे ही आप पाते हैं कि वो बैलन्सिंग वो संतुलन आपकी consciousness का चेतना का भी बैलन्सिंग हो गया चेतना भी बैलेंस्ट हो गई चेतना भी संतुलित हो गई तत्काल तीर की तरह बीतर गती हो जाती ऐसे 112 विधियां हैं सारे जगत में इन सारी 112 विधियों पर विश्तरत विज्ञानिक ब्यवस्था इस ध्यान के इंदर में देना चाहता हूं और नकेवल आपको समझाया जा सके बलकि आपको करवाया जा सके अगर एक विधि से न हो सके तो दूसरी विधि से करवाया जा सके लेकिन हम आपको उस मंदिर से निरास न लोटने दें क्योंकि 112 ये चरम विधियां हैं इस से जादा हो नहीं सकती अगर एक विधी काम नहीं करती, दूसरी करेगी, दूसरी नहीं करती, तीसरी करेगी और आपकी विधी ततकाल खोज ली जा सकती है कि कौन सी विधी आप पर काम करेगी आप पर कौन सी विधी काम करेगी इसकी खोजने की साइंस भी इसके खोजने का भी विज्ञान है और यदि हम इस समय देश के बड़े बड़े नगरों में और देश के बाहर भी ध्यान के ऐसे विज्ञान मंदिर निर्मित कर सके तो मनुस जाती के लिए जो आज सरवादिक पीडा और संताप से गुजर रही है और जिसे कोई मार्ग नहीं दिखाई पड़ता क्योंकि जो जो हमने सोचा था कि इससे सब ठीक हो जाएगा उससे कुछ भी ठीक नहीं हुआ सोचा था कि लोगों के पास बोजन ठीक होगा तो सब ठीक हो जाएगा आज दुनिया में आदी दुनिया के पास बोजन बिल्कुल ठीक सोचा था लोगों के पास कपड़े होंगे, मकान होंगे अच्छे रास्ते होंगे दबा होगी, चिकिस्सा होगी, बिमारियां कम होगी आज आदी दुनिया के पास सब है एक बड़ी अद्बुद घटना घटी है कि जिन के पास आज सब है वे ही सरवाधिक असांत बेचन और परेशान हो गए गरीब मुल्क एक अर्थ में सौभाग किसा ली है भूखे मरते हुए मुल्क एक अर्थ में सौभाग किसा ली है क्योंकि अभी भी उनकी आसा जीवित है उन्हें ख्याल है कि समाजवाद आएगा धन बढ़ेगा, धन बटेगा, सब ठीक हो जाए ये आसा भी उन मुलकों की तूट गई जहां ये सब ठीक हो गया है अब वे बड़ी निरासा में, गहन निरासा में खड़े हो गए इतनी होपलेसनेस, इतनी आसा रहित्ता कभी भी मनुस के इतहास में पैदा नहीं होई थी आज अमरीका जितना आसा हीन है उतना पृत्वी पर कोई भी नहीं और आज अमरीका मनुस के इतहास में पृत्वी का सरवाधिक संपन सरवाधिक सुखी हमारे अर्थों में सब कुछ जिसके पास है और फिर भी अचानक अनुभा हो रहा है कि कुछ भी पास नहीं है इतनी आसाहीन इस्थिती का कारण एक है हमने सोचा था जिन बातों से मिलेगा सब वो सब डिस इलूजनमेंट वो सब भरम तूट गए और अब हमें वापिस लोट कर सुनना पड़ेगा बुद्ध को, क्रश्न को, क्राइस्ट को, मुहम्मत को क्योंकि उन्होंने बहुत बहुत बार बहुत पहले ये कहा था कि सब भी मिल जाए मनुस्य को लेकिन अगर स्वयम का अनुभव न मिले तो कुछ भी मिलता नहीं लेकिन हमें उनकी बात ख्याल में नहीं आ सकी नहीं आ सकती थी क्योंकि बात बड़ी कालपनिक मालूम पढ़ती थी बहुत ओटोपियन मालूम पढ़ती थी और जो लोग कहते थे धन मिल जाए, मकान मिल जाए उनकी बात बड़ी प्रेक्टिकल और बैवहारिक मालूम पढ़ती थी इतहास का मजाक कि जो लोग बहुत प्रेक्टिकल थे वो बहुत ओटोपियन सिद्ध हुए और जो लोग बहुत ओटोपियन थे आज प्रत्वी पर वे ही सबसे ज़्यादा प्रेक्टिकल सिद्धोने के करीब लेकिन धर्म अब पुराने रास्तों से नहीं लोटाया जा सकता है अब धर्म नए ही रास्तों से प्रवेस करेगा उसके नए रास्ते विज्ञानिक और तकनीकी होंगे अब जिसे एक आदमी हिमाले जाता था आज भी हम सोचते हैं एक आदमी हिमाले जाए तो ध्यान में जा सकता है लेकिन कभी हमने सोचा नहीं कि हिमाले किस लिए जाता था जितना ताप कम हो जाए वातावरण में उतना भीतर प्रवेस आसान हो जाता है लेकिन कितने लोग हिमाले जा सकते हैं लेकिन बंबई में एक एर कंडिशन मेडिशन हाल हो सकता है कोई हिमाले जाने की जरूरत नहीं क्योंकि हिमाले पर जो ठंडक मिल सकती है वो बंबई में भी उपलब्ध हो सकती है अब हिमाले पर जाने की विर्थ की दौर धूब है अब तो ठीक बंबई के बीच बाजार में भी उतनी ही सीतलता उपलब्ध हो सकती अगर उंचाई से कुछ लाब होता है जमीन के ग्रेविटेशन के कम होने से कुछ लाब होता है तो बंबई में भी ग्रेविटेशन कम किया जा सकता है तो वहां भी इतना ही उत्ताब पहुँच जाएगा इतनी ही गर्मी पहुँच जाएगी average पर जिस दिन जाने का रास्ता सीधा होगा उस दिन हम बस्तियां वहाँ भी बसा लेंगे आने वाले भविश्च में मनुस जहां है वहीं सारी टेक्नलाजी और साइंस का उप्योग किया जा सकता और वहीं सारे बवस्था की जा सकती है जो कि एक योगी को बड़ी तकलीफ हो उठा के वैवस्था करनी पड़ती थी वो विज्ञान के द्वारा संभो हो गई एक सामान आदमी के लिए भी सुलब हो सकती विज्ञान और टेक्नलाजी का पूरा प्रियोग करके ही इस मंदिर को ध्यान के मंदिर को निर्मित करना है ये ध्यान का मंदिर मंदिर सिर्फ इसी अर्थों में होगा कि वो ध्यान का है अन्य था वो एक विज्ञानिक प्रियोग साला होगी इस विज्ञानिक प्रियोग साला में मनुस्राप ने जो जो खोज की है आदमी के संबंद में उसका पूरा उपयोग किया जाना चाहिए एक आदमी ध्यान करने आता है लेकिन उसका ब्लट प्रेसर बढ़ा हुआ है इस आदमी को ध्यान में ले जाना आसान नहीं है इस आदमी को ध्यान में ले जाना कठिन है इसके रक्तचाप की जो अधिक्ता है वो इसके ध्यान में बाधा बनेगी पुराने आदमी के पास रक्तचाप को नापने का कोई माध्यम नहीं था लेकिन आज के ध्यान मंदिर में रक्त चाप नापने का माध्यम हो सकता है रक्त चाप को कम करने की व्यवस्था हो सकती और फिर ध्यान में ले जाने की सुविधा बनाई जा सकती हाँ एक बार आदमी ध्यान में चला जाए तो रक्त चाप में जाना मुस्किल हो जाएगा लेकिन रक्त चाप में डूबे हुए आदमी को ध्यान में जाना मुस्किल हो जाता है सारी दुनिया के योगियों ने अल्प आहार पर जोर दिया है कम खाने पर जोर दिया है उपवास पर, अल्प आहार पर, कम भोजन पर, सम्यक आहार पर सारी दुनिया के योगियों ने जोर दिया है फिर भी उनके पास अल्प आहार क्या है इसकी ठीक ठीक जाच की कोई बैवस्था नहीं थी सिवाए अनुमान के ना उन्हें कैलरीज का कुछ पता था ना उन्हें भोजन के तत्वों का कुछ पता था इसलिए कई बार ऐसा हुआ कि अल्प आहार के नाम पर, जो चला उससे नुक्सान ही पहुँचा आज हमारे पास बहुत विज्ञानिक डवस्था है कि एक आदमी को कितनी कैलरी भोजन की जरूरत है और हम यह तै कर सकते हैं कि उसकी कितनी कैलरी कम हो जाएं तो उसे ध्यान में आसानी हो जाएगी कितनी कैलरी ज़्यादा हो जाएं तो कठना ही हो जाएगी अगर जादा भोजन है तो ध्यान में कठनाई हो जाएगी क्योंकि जादा भोजन जादा नीन मांगता है उसे पचाने के लिए उतनी जादा नीन चाहिए कम भोजन कम नीन मांगता है और जितनी भीतर निद्रा कम पैदा होती हो उतना ध्यान का जागरण प्यादा हो सकता है ध्यान तो जागरण है एक आदमी ध्यान करने बैठता है और जादा भोजन करके बैठ जाता है तो फिर कट नहीं होगी लेकिन जादा भोजन से मतलब सिर्फ पेट में जादा चीजें चली जाएं इससे नहीं है क्योंकि हो सकता है एक आदमी ने बहुत साख सबजी खा लिया हो पेट पर तो बजन ज़्यादा हो लेकिन भोजन ज़्यादा ना हुआ और एक आदमी ने थोड़ी सी मिठाई खाई हो पेट पर तो बजन कम हो लेकिन भोजन जादा हो गया हो और आम तोर से सादू सन्यासी मिठाई खाते रहे दूद पीते रहे रबड़ी लेते रहे इस बात के बिना ख्याल किये लेकिन उसका कोई उपाय नहीं था उसका कोई साफ ख्याल नहीं था आज हमारे पास उपाय है एक आदमी कितना सोए इस पर निर्बर करेगा कि उसकी ध्यान की गति कैसी हो सकेगी दोन consegu बातें संबंदित हैं अगर ध्यान ठीक हो जाए तो नीम ठीक हो जाएगी लेकिन ध्यान को ठीक करना उतना आसान नहीं जितना नीम को ठीक कर ले나 आसान है पहले नीम ठीक कर ली जाए तो ध्यान में गती बहुत आसान हो जाए अब लोगों के पास नीम भी नहीं है वो रात बर सोई नहीं सुबह ध्यान करने बैठ गए जो आदमी रात बर सोया नहीं वो ध्यान में सिर्फ सोईगा इसलिए मंदिरों में पूजा करते हुए साधू को सुनते हुए लोग अगर सो जाते हैं तो बहुत हैरानी नहीं मैंने तो सुना है कुछ डाक्टर सलाय देते हैं कि धर्म सभा में चले जाना चाहिए अगर नीम ना आती हो मैंने सुना है एक बहुत बड़ा पादरी अपने एक मित्र को बार बार कहता था कि तुम कभी मेरा व्याख्यान सुनने आओ नहीं माना तो एक दिन वो मित्र सुनने गया पादरी अच्छे सच्छा जो बोल सकता था बोला बाहर जब दोनों निकलने लगे तो उसने अपने मित्र से पूछा कि कैसा लगा तो उसने कब बहुत ही ताजगी देने वाला रिफ्रेसिंग पादरी की हर्दे की धर्कन खुशी से बढ़ गई उसने का कौन सी बात तुम्हें इतनी ताजगी देने वालने लगी उसने का कि जब मेरी नींद खोली तो मन बढ़ा ताज़ा था इतना तो मुझे घर भी नींद आती तब भी इतनी ताजगी नहीं मिलती मैं जरूर आया करूंगा तुम्हारा भासन बहुत रिफ्रेशन था क्यों आखिर मंदिर में धर्म कथा में आदमें को नींद आ जाती बात क्या है बोर्डम उप पैदा हो जाए नींद आ जाती कोई चीज उबाने लगे नींद आ जाती और नींद की कमी हो तो जल्दी ही कोई चीज उबाने लगती जिनको नींद नहीं आती वो मेरे पास आते हैं वो कहते हमें नींद नहीं आती ध्यान से सैद नींद आ जाए उन्हें पता नहीं ध्यान से नींद जरूर ठीक हो जाए लेकिन निंद का ठीक होना ध्यान में जाने के पहले बहुत जरूरी है अन्य था ध्यान में जाना मुस्किल हो जाएगा कठिन हो जाएगा कठिन हो जाएगा कि चित्त को पहली जरूरत निंद की है और जैसे ही विस्राम मिला चित्त सो जाएगा और ध्यान में जरूवत है विसराम में भी जागे हुए होने की relaxed and aware एक तरफ सब विसराम हो और एक तरफ सब जागा हुआ तभी कोई ध्यान में प्रवेश कर सकता है और नीन का नियम यह है कि यह हम विसराम हुए बाहर कि भीतर नीद आ गई relax हुए कि नीद आ गई तो ध्यान में अक्सर लोग सो जाएंगे अब यह सारी व्यवस्था आज की जा सकती है नीन ना पी जा सकती है उनके सपने ना पे जा सकते हैं कि कितने सपने आपको आ रहे हैं आपको भी पता नहीं होता कितने सपने आ रहे हैं कैसे सपने आ रहे हैं कल ही एक साधी का मेरे पास थी ध्यान करना है उसे मैंने उसके सपनों के बावत पूछा उसने का कि सपनों से क्या मतलब आपको मुझे ध्यान करना है मैंने उससे का कि मुझे पूछना बहुत जरूरी क्योंकि सपने ही मुझे बताएंगे कि तुम्हें सच में ध्यान करना है या कुछ और करना है उसने का सपने में तो मुझे सिवाय काम वासना के और हिंसा के हत्या के आग लगा देने के इस तरह की सपने आते हैं तो मैंने कहा कि वही तुम्हारा चित्त करना चाहता है, अभी ध्यान मुश्किल पड़ेगा, पहले तो तुम्हारे सपनों को सुध्ध करना पड़ेगा, जिस व्यक्ति को स्वयम को सुध्ध करना है, वो अगर अपने सपनों को भी सुध्ध न कर पाये तो स्वयम को तो स्वयम का सुध्ध होना बहुत मुश्किल है, जिसके सपने भी अभी सात्विक न हो पाए हो, उसका सत्व सात्विक हो जाए, ये बहुत मुश्किल है, जिसके सपने अभी सांत न हो पाए हो, उसकी सत्ता सांत हो जाए, ये भी बहुत मुश्किल है, लेकिन आज से पहले सपने की जाचने की कोई सुविधा न थी इस ध्यान के इंदर में सपने के जाचने की पूरी ब्यवस्था करना चाहता हूँ अब तो इन्जाम है जिसे आपका कार्डियोग्राम लिया जाता है वैसे ही आपके रात नीन के सपने का ग्राफ बन जाता है कि आपने कितनी देर सपने देखे किस तरह के सपने देखे वाइलिंड थे, नान वाइलिंड थे, सेक्सूल थे, नहीं थे, सेक्सूल क्या था सपने किस तरहे के थे इसकी काफी जानकारी ग्राफ दे देता है और कितना सपना देखा रात पर क्योंकि ये जान के आप हैरान होंगे कि सपनों के संबन में जितनी जानकारी बढ़ी है उतना ये प्रतित हुआ है कि चित्ते के बीतर भी वेबस हैं तरंग हैं जब सपने चलता है तो तरंग और तरह की होती है जा si अब रखक सकति और गारी ओधर मरं ये चलते होती है तो तरंग्यां वैसी ही होती ही जैसे जब कोई व्यक्ति चिंता में होता है चिंता और स्वपनों का जोड़ है गहरी निद्रा और ध्यान का जोड़ है ये सारी व्यग्यानिक दवस्था इस ध्यान मंदिर में करने का ख्याल है और प्रत्यक व्यक्ति को व्यग्यानिक रूप से साहता पहुँचाई जा सके ये दरश्टी और मेरे देखे आज मनुस को ध्यान की जितनी जरूवत है उतनी किसी और चीज की जरूवत नहीं है क्योंकि आज मनुस जितना असांत है उतना मनुस असांत कभी भी नहीं था